सो हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं class 8 के civics के चैप्टर नंबर 9 जो कि है Public Facilities. इस पूरे चैप्टर को मैंने तीन पार्ट में बांटा है, ये इसका फर्स्ट पार्ट है और आगे के जो पार्ट्स होंगे उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं कि आखिर Public Facilities जो हैं ये क्या होती है, उसको समझने के लिए हम लोग जो है एक कॉमिक व्यू को देखने वाले हैं। उसके बाद वो क्यों इम्पॉर्टेंट है, ठीक है ना, सोसाइटी में किस तरीके से Public Facilities है इसको प्रोवाइड कराई जाती है, सरकार का क्या योगदान रहता है, इन सब चीज़ों को हम इसमें देखने वाले हैं। तो सबसे पहले तो देखते हैं यहाँ पर कॉमिक व्यू से कि आखिर पब्लिक फैसिलिटी क्या है। तो यहाँ पर बताया गया है कि अम्मू और कुमार जो है चेन्नई में एक बस से सफ़र कर रहे होते हैं। बस जैसे ही शहर के अलग-अलग इलाकों से गुजरती है तो ये लोग ध्यान देते हैं कि उन इलाकों में जो वाटर फैसिलिटी है, मीन जो पानी की सुविधा है, वो कैसी है। उसी के ऊपर हमें यहाँ पर चार जगहों के नाम दिए गए हैं। जैसे कि पहला आ रहा है अन्ना नगर, ठीक है। देखिए जो चार जगह का नाम दिया गया ना, उन चारों जगह से जो वहाँ पे लोग रहते हैं उनमें से एक एक लोग का नाम दिया गया है। जैसे अन्ना नगर जो हो गया वहाँ से हमें राम गोपाल का नाम दिया गया है। फिर सैदापेट, यहाँ से हमें पद्मा का नाम दिया गया है। इसके बाद जो हो गया हमारा मदीपाक्कम, ठीक है, यहाँ से हमें शिवा का नाम दिया गया है। देखिए यहाँ पर जो आई लेटर है ना, एम ए डी के बाद आई जो लेटर है ये छुप सा गया है क्योंकि इसके ऊपर आपका मैप सा बन गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा ये कौन सा प्लेस है, तो मदीपक्कम। फिर यहाँ पर मैलापुर जो हो गया, यहाँ से सुब्रमण्यम का नाम दिया गया है। तो हम लोग यही देखने वाले हैं कि इन जगहों पर जो है वाटर फैसिलिटी जो थी वो कैसी थी। तो आइए इसको देखते हैं। तो यहाँ पर टॉपिक आता है water and the people of Chennai. इसमें बताया गया है कि जो सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स में जो बड़े-बड़े सरकारी अधिकारी थे, जैसे कि मिस्टर राम गोपाल, वह लोग जो है अन्ना नगर चेन्नई में रहते थे। ये एक ऐसा जगह था ना जहाँ पर जितने ही बगीचे थे वो एकदम हरे भरे रहते थे क्योंकि उनमें जो है चौबीसों घंटे लगभग पानी का छिड़काव होता था। इनके जो बंगलोज हो गए, मीन्स जो बड़े-बड़े घर हो गए, इनमें भी जो पानी है, जो टैप हो गया, मीन्स जो नल हो गया, उसमें चौबीसों घंटे आता था। मान लेते हैं किसी वक्त नहीं आया किसी वजह से, या फिर पानी की जरूरत पड़ी इन्हें और पानी नहीं आ रहा होता है, तब जो भी लोग होते हैं जैसे कि मिस्टर राम गोपाल ही होते हैं, वो जो है senior official municipal water board के, मीन्स जो बड़े अधिकारी हो गए, उनसे बात करके वाटर टैंकर ईजिली अपने घर पर मंगा लेते थे। तो आप एक चीज़ समझ सकते हो कि अन्ना नगर में जो है पानी की बिल्कुल कमी नहीं थी। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि शहर के ज़्यादातर इलाकों में जो है वाटर शॉर्टेज है, मीन्स पानी की कमी है। जैसे कि एक इलाका यहाँ पे बताया गया है सुब्रमण्यम्स अपार्टमेंट्स इन मैलापुर, मतलब कि जो सुब्रमण्यम का जो अपार्टमेंट है, जहाँ जो फ्लैट है जहाँ पे वो रहते हैं, वहाँ पर भी जो है पानी की कमी है। उस जगह पर जो है हर दो दिन पे एक बार पानी आता है, इसलिए लोग जो हैं वो जितना हो सके उतना पानी जो है स्टोर कर लेते हैं। फिर बताया गया कि वहाँ पर एक प्राइवेट बोरवेल है। इसका मीनिंग समझना ज़रूरी है, बोरवेल क्या होता है। तो बोरवेल बेसिकली हम बोलते हैं कि पाइप जो है उसको ग्राउंड में लगाना और वहाँ से पानी निकालना। जैसे कि हैंडपम्प, बेसिक सा एग्जांपल, इसको सब जानते होंगे।
ठीक है। तो यहाँ पर बोरवेल दो तरीके से हो सकता है। पहला क्या है तो हैंड पंप, जिससे कि हम लोग हाथों से चलाते हैं हैंड पंप तो पानी निकलता है। दूसरा ये कि हैंड पंप ना होकर उसको मोटर से कनेक्ट कर देना कि जब जब हम लोग मोटर चलाएंगे तब तक पानी बाहर फेंकेगा। जैसे कि खेतों में होता है ना कि बोरवेल लगाया रहता है, वहाँ पे मोटर से कनेक्टेड रहता है कि मोटर चलाएं और पानी बहुत तेज़ी में बाहर फेंक रहा है, फिर उसको जो है पाइप से कनेक्ट करके पूरे खेत में पानी पटाते हैं। तो ये हो गया आपका बोरवेल का मीनिंग। यहाँ पे बोला गया प्राइवेट बोरवेल है, तो बेसिकली मैं नहीं बता सकता हूँ कि वो किस टाइप का है, क्या वहाँ पे हैंडपंप है या फिर मोटर है, बट इतना समझ सकते हैं कि प्राइवेट बोरवेल है, जिससे कि वहाँ पे जो रहने वाले कुछ लोग हैं ना, उनका वाटर का नीड पूरा हो जाता है, मीन्स पानी की ज़रूरत पूरी हो जाती है। इसके साथ यहाँ बताया गया है कि बोरवेल का जो पानी है ना वो ब्रैकिस है, मीन्स खारा पानी है। इसे लोग जो है मेनली उसको टॉयलेट हो गया फिर वॉशिंग जैसे कपड़े धोने के लिए जो है इस्तेमाल करते हैं। दूसरे काम के लिए अगर उनको पानी चाहिए रहता है, पानी ख़त्म हो जाता है, तो वो लोग टैंकर को बुलाते हैं। फिर जिन जिन लोगों को पानी चाहिए रहता है सब लोग जो है टैंकर को पैसे कुछ देते हैं जितना चाहिए, फिर उससे ले लेते हैं पानी। तो सुब्रमण्यम जो है वो लगभग पाँच सौ या छः सौ रुपये खर्च करते हैं पर मंथ पानी खरीदने के लिए टैंकर से, मतलब उससे पानी खरीदते हैं। पीने के पानी के लिए जो है उन लोगों ने वाटर प्यूरिफिकेशन सिस्टम जो कि हो गया आर ओ, ठीक है, उसको लगा कर रखा हुआ है, जिससे जो भी वाटर है उसको प्यूरीफाई करके पीते हैं। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर पानी का बहुत दिक्कत है। जो बोरवेल है उसका पानी भी कुछ ही लोग को मिल पाता है जो कि उसके आसपास में रहते हैं, ज़्यादा दूर वाले को नहीं मिल पाता होगा। तो जिनको चाहिए रहता होगा पानी और ज़्यादा वो टैंकर को बुलाते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो कि यहाँ पर भी मतलब एक तरीके से वाटर शॉर्टेज है। ना हम लोग देखते हैं दूसरे कंडीशन को, दूसरे जगह को। अब हमें यहाँ पर बताया गया है शिवा के बारे में, जो कि मदी पक्कम में एक रेंटेड हाउस में उसके फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं और उस जगह पर जो है पानी हर चार दिन में एक बार आता है। तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ पर कितना ज़्यादा कमी है पानी का। ना यहाँ पर आप मदी पक्कम जो हो गया इसका स्पेलिंग देख सकते हो। अभी जस्ट हमने कुछ देर पहले देखा था स्पेलिंग, ठीक है, तो उसमें मैप बना हुआ था, इस वजह से उसका जो आई लेटर है वो हाइड हो गया था, लेकिन यहाँ पर साफ साफ आप देख सकते हो। तो यहाँ पे अब कहा जा रहा है कि इसी पानी की कमी की वजह से जो शिवा अपने फैमिली को चेन्नई नहीं बुला रहे होते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर उनको पानी पीने का चाहिए रहता है तो उसके लिए भी वाटर बॉटल जो उनको ख़रीदना पड़ता है। तो अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं पद्मा के बारे में, ठीक है, जो कि घरेलू काम करती हैं, जैसे आप समझ सकते हो मेड जिसको बोलते हैं, ठीक है। और ये रहती है सैदापेट एक जगह पे जहाँ जो कि एक स्लम एरिया है, मतलब जैसे वहाँ पे झोपड़ी ये सब रहती है। अब इसमें कहा जा रहा है कि पद्मा जो है वह झोपड़ी के लिए छः सौ पचास रुपये उसका किराया पे करती हैं, जिसमें कोई भी बाथरूम या फिर टैप कनेक्शन नहीं है। लगभग तीस झोपड़ियों के लिए जो है सिर्फ एक टैप कनेक्शन है जो कि कॉर्नर में है। उसमें भी वाटर कहाँ से आता है तो बोरवेल से, वो भी दिन में दो बार आता है बीस मिनट के लिए। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि ये जो बोरवेल है ये आपका मोटर से रिलेटेड बात किया जा रहा है, क्योंकि अगर हैंडपंप होता तो जब चाहे लोग पानी ले पाते। तो यहाँ पर मोटर से कनेक्शन वाला ये बोरवेल की बात की जा रही है। उसमें भी इस मोटर का जो कनेक्शन का पावर जो हो गया वो किसके पास है तो म्युनिसिपल वाटर बोर्ड के पास है। मान लेते अगर इन्हीं लोग के पास होता कनेक्शन पावर तो वो लोग दिन में कभी भी जो है मोटर ऑन करते हैं, इनके पास पानी आया था। तो इसे समझ सकते हो कि पावर किसके पास है तो म्युनिसिपल वाटर बोर्ड के पास।
ना यहाँ पर देखिए होता क्या है कि बोरवेल से जो है बहुत सारे पाइप्स को कनेक्ट करके अलग अलग जगहों में भेज दिए जाते हैं। फिर जो म्यूनसिपल वाटर बोर्ड वाले हैं वो दिन भर में एक बार, दो बार, तीन बार जो है पानी कुछ कुछ देर के लिए ऑन करते हैं, मतलब कि मोटर को ऑन करते हैं जिससे कि पानी वहाँ पर जाता है। तो ये आपने इसे समझ लिया। ना यहाँ पे कहा जा रहा है कि गर्मी का मौसम है, पानी और भी कम हो जाता है और वहाँ पर क्या है कि किसी किसी घरों के लोग जो होते हैं उनको पानी तो मिल ही नहीं पाता है, मतलब कि इतना ज़्यादा वहाँ पर पानी की कमी हो जाती है। इस वजह से लोगों को जो है घंटों रुकना पड़ जाता है वाटर टैंकर्स के आने के लिए। तो ये हम लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर भी कितना ज़्यादा पानी की कमी है। ना यहाँ पे अब नेक्स्ट टॉपिक दिया गया है जो कि इसी से रिलेटेड है थोड़ा सा। तो टॉपिक है आपका water is part of the fundamental right to life. इसमें कहा जा रहा है कि वाटर जो है हमारे लाइफ में बहुत ज़रूरी है, इवन एक गुड हेल्थ के लिए भी। गुड हेल्थ से कहने का मतलब है कि जो हम लोग पानी पी रहे हैं ना वह ड्रिंकेबल होना चाहिए, मतलब सेफ़ वाटर होना चाहिए, क्योंकि गंदे पानी की वजह से, ठीक है ना, बहुत सारी डिजीज़ होती हैं, लाइक के डायरिया हो गया, डिसेंट्री हो गया, कोलेरा हो गया, ठीक है। तो इस वजह से लगभग इंडिया में सोलह सौ लोग जो हो गए वो मरते हैं। उसमें जो बच्चे होते हैं वो मेनली पाँच साल से कम उम्र वाले होते हैं और ये सोलह सौ लोग जो है वो पर डे मरते हैं वाटर रिलेटेड डिजीज़ के वजह से। तो इस चीज़ को मतलब हटाने के लिए, डेथ को कम करने के लिए, ख़त्म करने के लिए जो है सिंपल सा बात है कि सभी लोग के पास अगर सेफ ड्रिंकिंग वाटर रहेगा तो ये ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ये सब डिजीज़ किस वजह से होते हैं, तो गंदे पानी को पीने के वजह से। तो इसी में कहा जा रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है इंडिया के, उन्होंने जो हो गया राइट टू लाइफ जो कि आर्टिकल 21 में है, और ये आर्टिकल 21 और राइट टू लाइफ हम लोग बहुत वक्त से पढ़ते आ रहे हैं, इस पूरे बुक में हमने इसके बारे में बहुत पढ़ा है। सो मैं होप करता हूँ कि आप इसके बारे में एकदम अच्छे से याद कर लोगे, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ को ऐड किया गया है कि चाहे कोई व्यक्ति है, वो गरीब हो, अमीर हो, कैसा भी, ठीक है, उस सबको जो है पानी मतलब जो हो गया उसका अधिकार है कि उनको मिलना चाहिए, जिस भी अमाउंट में जो है वो अफोर्ड कर पाएँ। ऐसा नहीं कि आप पानी का दाम ज़्यादा कर दिया जैसे कि वो ना उनको मिल पाए। तो यही कहा जा रहा है कि पानी जो है ये सरकारी तौर पर, ठीक है, सरकार कहती है तो पानी सबको मिलना चाहिए, फ्री में दो या फिर बहुत कम इस आ, मतलब पैसे में। जैसे कि एक स्कीम चला हुआ है जिसमें हर घर में जो है नल लगाया जा रहा है, ठीक है, उस टाइप से स्कीम्स भी चलाई जाती हैं। तो ये यहाँ पर हो गया, means universal access to water, मतलब सभी को जो है पानी का एक्सेस होना चाहिए। देखिए यहाँ पर जो है कोर्ट में कुछ केसेस आए हुए हैं, जैसे कि हाई कोर्ट हो गया और सुप्रीम कोर्ट में वाटर से रिलेटेड। इसमें जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट कहते हैं कि right to safe drinking water जो है ना, यह फंडामेंटल राइट है लोगों का, मतलब ये सबको मिलना चाहिए। इसी पर यहाँ पर बताया हुआ है कि 2007 में ना आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट जो है उनके पास एक केस आया था। इसके अंदर महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट के जो विलेजर्स हैं, मीन्स गाँव वाले लोग थे, उन्होंने ये लिखा था कि जो ड्रिंकिंग वाटर है ना वह क्या हो गया है, तो कॉन्टेमिनेटेड हो गया, मतलब कि दूषित हो गया, मतलब कि एक तरीके से कह सकते हो कि अब वो पीने लोग योग्य नहीं रहा। उसका रीज़न में उन्होंने लिखा था, उन्होंने कंप्लेन किया था कि जो टेक्सटाइल कंपनी है ना वहाँ का, मतलब जो टेक्सटाइल मतलब है कि कपड़े से जो काम करते हैं, वो कंपनी जो है पॉइजनस केमिकल छोड़ रही है गाँव में जो भी स्ट्रीम्स हो गए, मतलब कि जैसे वाटर बॉडी जो भी हो गया, ठीक है, उसके अंदर जैसे कि आपका मेनली पॉन्ड हो गया, उन सब में छोड़ रहे हैं, जिससे कि वो जो ग्राउंड वाटर भी हो गया, पॉन्ड हो गया, ये सब क्या हो रहा है, तो दूषित हो जा रहा है, मतलब जैसे कि वो ख़राब हो जा रहा है। इस वजह से वो लोग उस पानी को खेती में हो गया, मतलब इरिगेशन हो गया, सिंचाई में यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, पीने में वो लोग इसको यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। इसी पर जो जजेस थे उन्होंने महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को बोला कि आप जो है 25 लीटर पानी जो है सभी लोग को जो है प्रोवाइड कराएंगे, उनको देंगे जो भी उस गांव में रहते हैं। तो आप सिंपली समझ सकते हैं कि ये जो राइट है ना, मतलब right to safe drinking water, ये सभी का फंडामेंटल राइट है, सबका अधिकार है कि उनको ये मिलना चाहिए। तो इसको हमने समझ लिया ना, हम लोग चलते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पे। तो अब हम लोग देखते हैं Public Facilities, इसका मतलब होता है जन सुविधा, मतलब जो सुविधाएं सभी लोगों को दिए जाते हैं। जैसे कि हमने वाटर को देखा, इसी तरह पिछले साल हमने हेल्थ केयर और सैनिटाइजेशन को देखा था। हेल्थ केयर में आ गया कि अगर कोई आदमी बीमार है तो उसके पास ये फंडामेंटल राइट है कि उसको जो है ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। सैनिटाइजेशन में हमने देखा था कि स्वच्छता से रिलेटेड लाइक एक नाला बनना जिससे कि उसको डिस्पोज किया जा सके वेस्ट को, उसके बाद जो हो गया टॉयलेट, ये सबको बनाने का, ठीक है। तो इस तरह अब यहाँ पे कहा जाए कुछ और भी जो है Public Facilities दी जाती हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी हो गया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट लाइक बस हो गया, स्कूल्स, कॉलेजेस। इस वजह से इससे देखते नहीं है कि हम लोग सरकार जो स्कीम्स निकालते हैं, बहुत सारे स्कूल्स बनवाते हैं, ठीक है, हॉस्पिटल्स बनवाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई जो है ये हर जगह पहुँचाया जाता है, जैसे गाँव हो गया हर जगह पर। तो ये सब चीज़ें जो हो गई ना, ये उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Public Facilities. अगर पूछे आपका डेफिनेशन तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जिसको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, essential facilities that need to be provided for everyone, ठीक है। तो और एग्जांपल्स में आप बहुत सारे दे सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब। तो देखिए इसमें यही बताया जा रहा है कि ये ज़रूरी इसलिए होता है Public फैसिलिटी क्योंकि ये जो है ना लोगों को बहुत ज़्यादा तरीके से हेल्प करता है। जैसे कि मान लेते हैं कि स्कूल को ले लेते हैं, तो स्कूल में क्या होता है, बच्चे जाते हैं पढ़ने, तो यहाँ पर बच्चों को क्या हो रहा है, एजुकेशन मिल रहा है। इवन एजुकेशन उनको मिलेगा तो वो कुछ अच्छा करेंगे, ठीक है ना, किसी किसी फील्ड में आगे बढ़ेंगे जिससे देश आगे बढ़ेगा। तो एक तो ये हो गया। दूसरा हो गया कि इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई, ये भी एक Public फैसिलिटी है जिसको सबको दिया जाता है। तो गांव में अगर आप इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई देते हैं तो वहाँ के लोग जो है, जैसे फार्मर हो गए या फिर और भी लोग हो गए, वो लोग उसको इस्तेमाल कर सकते हैं पंप सेट चलाने के लिए, जिससे कि वो जो है फील्ड जो हो गया, मीन्स खेतों में जो है इरिगेट कर सके, मीन्स सिंचाई कर सके, या फिर उसको कोई आदमी यूज़ कर सकता है अपना कोई दुकान अगर जो कि इलेक्ट्रिसिटी चलता है उसको चलाने के लिए, ठीक है। बच्चे भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब अपने बेनिफिट में, लाइक रात के वक्त में वो पढ़ते हैं, इलेक्ट्रिसिटी रहेगा तो वो बल्ब जलाकर पढ़ पाएंगे अच्छे से। तो यही बात हो गया कि ये Public Facilities दिए जाते हैं जिससे कि लोगों का जो है मतलब उनको कुछ सुविधा मिले, जिससे कि उनका लाइफ भी अच्छा हो, इवन उससे बेनिफिट भी होता है, देश को भी होता है, देश आगे ही बढ़ता है। तो ये हमने देख लिया कि Public Facilities क्या हैं, इनके बारे में भी देख लिया। तो इस तरीके से शुरुआत से लेकर अभी तक हमने इस टॉपिक में जितना देखा है, तो इस वीडियो में हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। अगला हम लोग देखेंगे कि आखिर सरकार का क्या रोल है, वो कैसे इन सब चीज़ों को पूरा कर पाते हैं। तो इस वीडियो को सिर्फ यहीं तक रखते हैं। तो हमने शुरुआत से लेकर अब तक जितना भी है वाटर के बारे में कुछ Public Facilities को देख लिया। तो नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, दोस्तों शेयर प्लीज़ कर दें, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।